तो गाइस आज की इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कैसे आपको support and resistance लाइन को ड्रॉ करना है और कैसे फॉलो अप करना है, प्लस कहां पर हमें देखना है कि ब्रेकआउट हुआ और कहां पर हमें लगता है कि रीटेस्ट हो सकता है, फेल होता है या फिर सही चला जाता है, सक्सेस रहता है। तो वो आज की इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो पर एंड तक बनी रहना। और उसी के साथ फिर मैं आपको कुछ ट्रेड लेके भी दिखाऊंगा जिससे आपको पता चल जाएगा कि मैंने यहाँ पर क्यों अमाउंट पुट करी है या बाय करी है, जो भी है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको करना है कि अपना quotex अकाउंट खोल के फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पेंसिल आइकन पे क्लिक करना है, हॉरिजॉन्टल सेलेक्ट करके आप 5-6 बार क्लिक कर देना, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है मैं आपको बताता हूँ ड्रॉ कैसे करना होता है। एक ऐसा पॉइंट जहां से मार्केट टच करके वापस जा रहा हो उसे हम बोलते हैं रेजिस्टेंस पॉइंट। तो एक लाइन हम यहाँ पर बना देंगे, ठीक है। अब मार्केट को हम थोड़ा पीछे देखते हैं तो ये देखो, हम अगर यहाँ पर बनाए थे तो यहाँ पर से मार्केट टच करके वापस गया, तो इसे बोलते हैं रेजिस्टेंस, जहां से मार्केट टच करके जिस लाइन को मार्केट टच करके या तो वापस जाता है या फिर ब्रेकआउट करके अप चला जाता है, ठीक है। अब हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे यहाँ पर इस पॉइंट के लिए, इस पॉइंट के लिए आपको दिख रहा होगा। फिर एक लाइन यहाँ पर भी ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। अब एक लाइन हम यहाँ से लेके यहाँ पर ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है। और अभी फिर यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आएंगे, यहाँ तक अभी मार्केट आएगा नहीं, यहाँ पर हम ड्रॉ कर लेंगे और एक हम यहाँ ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पर अपना support and resistance ड्रॉ कर लिया है। अब मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा जब तक शायद यहाँ तक मार्केट आ जाएगा या फिर इस लाइन तक आएगा तो मैं आपको फिर ट्रेड लेके भी दिखा दूंगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बताता हूँ, देखो ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट है, एक रेजिस्टेंस लाइन है। अगर कैंडल आती है और यहाँ पर रुक जाती है तो ज्यादा चांसेस ये है कि यहाँ से डाउन ही जाएगी, बट अगर ब्रेकआउट होता है तो नेक्स्ट कैंडल को आपको अप के लिए अप्लाई करना है। ऐसे ही हमें सपोर्ट पॉइंट के लिए करना है। सपोर्ट पॉइंट क्या होता है, जहां से कैंडल आएगी टच करके मार्केट अप डायरेक्शन में जाएगा, और रेजिस्टेंस जहां पर कैंडल आएगी और टच करके डाउन डायरेक्शन में जाएगा, तो इसे हम support and resistance बोलते हैं। बाकी आपको एक प्लस पॉइंट हमेशा लेके चलना है, हमें मार्केट का ट्रेंड भी देखना है। अभी तो कुछ टाइम से मार्केट अप ट्रेंड में ही पकड़ रखा है, तो हमें एक प्लस पॉइंट ये लेना है कि अप ट्रेंड चल रहा है, तो अगर ब्रेकआउट आएगा तो ज्यादा बेटर है, और नहीं आता तो आप फॉलो अप कर ही सकते हो, ठीक है। बाकी मैं थोड़ा वीडियो को स्किप करके थोड़ा सा आगे कर दूंगा, जहां पर हमारा ये support and resistance point पे same market Boeing company OTC का टच करेगा। फिर मैं आपको लाइव ट्रेड अपने लाइव अकाउंट बैलेंस पे करके दिखाऊंगा।
तो गाइज यहाँ पर अभी हम लाइव ट्रेड कर रहे हैं, ठीक है। मैंने जैसा कि आपको बताया था कुछ टाइम बाद अच्छा पॉइंट देख के बताऊंगा। अब हमने देखा यहाँ से प्लस मार्केट प्लस पॉइंट है कि मार्केट ने अप ट्रेंड पकड़ रखा है, तो ये एक सपोर्ट पॉइंट है जहाँ से टच करके मार्केट को अप जाना चाहिए, राइट। तो यहाँ पर हम एक ट्रेड नहीं दो ट्रेड लगा लेते हैं अप डायरेक्शन में। जस्ट इस कैंडल का वेट कर रहा हूँ एंड होने का, ठीक है। और जैसे ही यहाँ पर एंड होगी हम दो ट्रेड अप के लिए लेंगे और यहाँ हमने दो ट्रेड ले लिए। अब मैं आपको एक चीज़ और बताऊंगा, आप बोलोगे कि इस सपोर्ट पॉइंट से ये वापस क्यों नहीं गया, क्योंकि भाई यहाँ पर इसको ब्रेकआउट दिया और ब्रेकआउट के बाद सेम कैंडल बनती है, जैसा कि आपको पता ही है जब एक अच्छे परसेंटेज के साथ ब्रेक करेगी तो वहाँ पर एक सेम कैंडल बनने के ज़्यादा चांसेस हैं। और मैंने यहाँ पर क्यों लगाया, हम पे दो प्लस पॉइंट थे। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर एक अच्छा खासा सपोर्ट पॉइंट था, Plus उसी के साथ आपने ये देखा कि यहाँ पर इसने ब्रेकआउट नहीं करा, राइट। और दूसरी बात कि ये अप ट्रेंड है, ठीक है, तो इससे ज़्यादा चांसेस हैं कि यहाँ पर एक ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन हो, ठीक है। और अगर आप चाहते हो high quality trading signal follow करना तो आप मेरा TELEGRAM channel join कर सकते हो, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। बाकी अब आते हैं वीडियो पे, आप देख ही रहे हो हमारा प्रॉफिट में ही एंड हो रहा है, ठीक है। तो वही चीज़ मैंने आपको समझाया, यहाँ पर एक अच्छा खासा अप ट्रेंड पकड़ रखा था, ठीक है। प्लस उसी के साथ हम पे एक सपोर्ट पॉइंट था जहाँ से मार्केट टच करके कैंडल अप जाती है। तो आपने यहाँ पर देख लिया, अब मैंने आपको लाइव करके भी trading दिखा दी और मैंने लाइव आपको दिखा भी दिया। यहाँ पर हमारे प्रॉफिट में एंड हो चुकी है, ठीक है। आपको भी ऐसे ही trading करनी है। बाकी मैं आपको लीडर बोर्ड पर भी दिखा देता हूँ, Trading Noah $137 का आज हमने अच्छा खासा प्रॉफिट कर लिया है और इसी प्रॉफिट के साथ आज हम यहीं पर रुक जाएंगे, हम ज़्यादा ट्रेड नहीं करेंगे। बाकी मैंने जो आपको एक्सप्लेन करा, बाकी जो समझाया, बस उसी पे ध्यान रखना है। हमेशा support and resistance plus market का ट्रेंड हमें ये समझ के रखना है और कहाँ पर ब्रेकआउट हुआ है कहाँ पर नहीं, ठीक है। बाकी अगर आपको वीडियो में कुछ भी समझ नहीं आया तो कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला है, आप ज़रूर से वहाँ पर एक कमेंट करो, मैं ज़रूर से 110% आपको वहाँ पर रिप्लाई करूँगा। बाकी make sure to subscribe our channel.